हलो दोस्तो आज सुबद जैसे ही मुझे मेसेज आया अब तुरंट हम पहुंद गे वी आरेल लोजिस्टिक के हैं और अपना कोरियर लेने तुरंट कोरियर वहां से लिया अपने गाड़ी में भरा और चल दिये हम अपने घर अपने प्रोड़क्ट का जो है आज रिव्यू क करेंगे अन्बॉक्सिंग तो मैंने कर दी है मैंने भी जो है और प्लेज किया था और मेरा पार्सल जो है आज मुझे मिल गया लखनो में तो मैंने उसको खोल दिया है और उसके पैकेज को खोलने के बाद केजेस कुछ ऐसे दिखते हैं इसके बाद जो है जब हम इसको फिक और फिक्स करने के बाद जो है केज कुछ ऐसे रिखता है यह यह आई भाई डेड़ वाई यानि 2.5 बाई 1.5 बाई 1.5 फीट का है और इसके साथ जो है दोस्तों दो पर्च एक जो है केज जो ट्रे है उसके बाद दो जो है फीडर बॉक्स मुझे मिल जो फीडिंग के लिए बाकि चाइनिस केजेज के मुकाबले इसकी जो आइरन की क्वालिटी हो काफी मजबूत है और अच्छी चीज जो दोस्तो है कि इसमें ब्रीडिंग बॉक्स जो है लगाने के लिए आगे दिया गया है और इसमें लॉक जो है इन्होंने लॉक अगर आप लगाते तो उन्होंने इन बिल्ड एक लॉक टाइप का दिया हुआ जिससे आपका बड़ इसे खोल नहीं सकता है यह अच्छी चीज है उसके बाद यह दोर में भी इन्होंने जो है फ्रंट में ऐसा दिया जिससे की बड़ ओपन नहीं कर सकता है उसके बाद रखने के लिए अपने बड़ को फीड कर सकते हैं यहीं केज बीना खोले ही जो है उसके बाद जोconomy ट्रे की क्वालिटी भी जो है ठीक है बाकी जो चैनिस केज के मुकाबले इसकी भी क्वालिटी जो है ठीक ही है बट इसमें थोड़े जो मुझे 19-20 कमिया लगी जो है दोस्तों वह मैं बताना चाहूंगा जैसे ब्रीडिंग बॉक्स के लिए इसमें आगे दिया गया है बट दूसरी चीज जो ट्रे की कि क्वालिटी है वह कुछ खाज नहीं है यह जो है काफी हलकी है बाकी चैनिस के और जो आईरन है दोस्तों यह जासे जहां जाना लॉक्स है अगर जराशा भी हम इस पर जोरूर लगाते है तो इसके चांसस है क्यूंकि नो डट आट आरन तो जो मुकाबले rough and tough है बट क्योंकि iron थोड़ा straw इसमें जो है जो iron है वो थोड़ा rough quality का है इसलिए अगर ज्यादा इस पर load देंगे तो चटक सकता है यह मेरा मानना है बाकी overall देखा जाए दोस्तो प्राइज और quality के हिसाब से तो यह cages जो है काफी अच्छे है इसको आप जो है online जो है वाटसर पर संपर करके उनको order प्लेस कर सकते हैं और delivery भी दोस्तों आपको यह vrl के थ्रू मिल जाता है तो कोई scam कभी हमको लग रहा है और quality जो है चाइनिस के मुकाबले दोस्तों इसके quality तो ठीक ठाक मुझे लग रही है बाकी यूज करते हैं यूज करने के बाद जो आगे का review मैं आपको दूँगा कि क्या है इसमें और या कुछ अगर कमी निकल रही है तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा दोस्तों